Numerology prediction year 2022 में आज मैं आपसे बात करने वाली हूँ Number 7 के बारे में। इस Video के माध्यम से हम जानेंगे कि कैसे होने वाला है आपके लिए health wise, wealth wise, relationship and love life wise ये साल, और जानेंगे कि स्टूडेंट्स के लिए ये साल कैसा रहने वाला है। Towards the end of this video हम जानेंगे आपके लकी नंबर के बारे में, लकी डे के बारे में, लकी मंथ के बारे में, Lucky colour के बारे में और वो सारे remedies जिससे कि आपका ये साल जाने वाला है बहुत ही सक्सेसफुल। अगर आप भी एक्साइटेड हैं तो बने रहें मेरे साथ इस Video में अंत तक। नमस्कार, ओम नमः शिवाय। I am Sushmita B and I welcome you to my channel Jevan Chakra cycle of life. आज जिस नंबर के बारे में बात कर रही हूँ Number 7, इसके बारे में पूरे दिन मैं आपसे बात कर सकती हूँ क्योंकि ये मेरा one of the favourite number है और आप जानते हैं ये मेरा Personality number भी। Number 7 के बारे में बात करूँ तो they are givers, deep thinker, simple simple living में बिलीव करते हैं, ज़्यादा शो ऑफ करना इन्हें बिल्कुल पसंद नहीं है। They like changes in their life, they are spiritual, they are independent, attractive personality, researchers, dreamers होते हैं and we know the dreamers are achievers. They are fond of art, great philosopher होते हैं, ग्रेट एडवाइजर्स होते हैं, they love literature and music. Year 2022 आपके लिए कैसा रहने वाला है Number 7? अगर आप इस साल को टोटल करते हैं तो आता है नंबर 6, मतलब ये साल है मौज मस्ती का, गैदरिंग का, बहुत सारे पार्टीज़ का एंड शो ऑफ का। और जहाँ सारे नंबर्स लगे होंगे इस एनर्जी को मैच करने के लिए, Number 7 इस एनर्जी से भागता हुआ नजर आएगा। Number 7 ये साल है आपके लिए अंतर्ध्यान का। ये साल है जहाँ आपको प्रिपेयर करना है, अपना बेस बनाना है, क्योंकि नेक्स्ट ईयर जो है वो आप ही का होने वाला है। चलिए अब बात कर लेते हैं हेल्थ के बारे में, कैसे रहने वाला है हेल्थ के अकॉर्डिंग Number 7 के लिए ईयर 2022। Number 7 इस साल आपके लिए हो सकता है हेल्थ वाइज थोड़ा सा challenging in the starting of the year only, that is January, February, March. ये तीनों मंथ में आपको अपना रखना है एक्स्ट्रा केयर, जहां आपको फिजिकल हेल्थ के लिए लेना है हेल्दी फूड, साथ में आपको अपने मेंटल हेल्थ के लिए करना है बहुत सारा मेडिटेशन। इतना शोर शराबा जो कि बाहर आप देखेंगे, लोगों को रेस में भागते देखेंगे, अनवांटेड एक्सपेंसेस करते हुए देखेंगे, सेल्फिश होते हुए देखेंगे, तो आपको हो सकता है बहुत सारा stress, and stress is not at all good for your mental health. तो एक बार जैसे ही आप एडजस्ट हो जाएंगे कि बाहर जो भी चल रहा है, I am at peace, आपको हेल्थ में कोई इश्यूज नहीं रहेंगे। सो, सबसे अच्छा आपके लिए रहेगा please follow healthy food habits as well as do mental exercise by doing meditations, breathing exercises. It is gonna help you a lot this year.
कैसा रहने वाला है आपके लिए वेल्थ एंड आपके लिए करियर ईयर 2022 में? बिजनेसमैन के लिए ये साल अच्छा रहेगा, मनी फ्लो होता रहेगा। बस इस साल थोड़ा सा ज़्यादा आपको हार्डवर्क करने की ज़रूरत है। अगर आपका बिजनेस है आयरन का, अगर आपका बिजनेस है इलेक्ट्रिकल गुड्स का, मोटर पार्ट्स का, रबर का, लीकर का, या फिर प्लास्टिक आइटम्स का, लिक्विड जो भी लिक्विड आइटम्स होते हैं जैसे कि, अ, health related, perfume, essential oils, इसका अगर आपका काम है, अगर आपके रिलीजियस आइटम्स का काम है, आपके कपड़ों की दुकान है या आपका बुटीक है, तो आपके लिए, या फिर आपके होटल या रेस्टोरेंट्स है, तो आपके लिए ये साल होने वाला है बहुत ही अच्छा। लेकिन आपको करना होगा यहाँ पे एक्स्ट्रा हार्डवर्क, तभी आपके लिए ये सक्सेसफुल रहने वाला है। This is for all the businessman. साथ में आपको जो ध्यान रखना है वो ये ध्यान रखना है कि आपको गवर्नमेंट सेक्टर से हो सकता है कोई इश्यूज आ सकते हैं, तो please try to pay your tax on time and do not do anything that will have any issues in terms of your administration. तो आप देखें कि आप ऐसा कोई काम ना करें कि आपको कोई भी ऐसा कोई इशू आए। अगर आप चाहते हैं कि कोई पार्टनरशिप में काम करना चाहते हैं आप, तो ये साल है आपके लिए बहुत अच्छा, you can go for it this year. जो जॉब कर रहे हैं उनके लिए भी ये साल जो है वो एक्स्ट्रा हार्ड वर्क का साल है, जहाँ पे आपको बार-बार अपने आप को प्रूव करना होगा। बहुत सारे अपॉर्चुनिटीज़ आएंगे, उस अपॉर्चुनिटीज़ को ओपन हार्ट से आपको welcome करना होगा। You have to grab that opportunities, क्योंकि आपके प्रमोशंस के बहुत हाई चांसेस हैं। और यहाँ पे आपको ये एक और बात का ध्यान रखना है कि आप फंस सकते हैं पॉलिटिक्स के अंदर, ऑफिस के पॉलिटिक्स के अंदर फंस सकते हैं। कुछ लोग होंगे जो कि आपके लिए ज़रूर आपके अगेंस्ट काम करने की कोशिश करेंगे। So you have to keep yourself in peace and आपको समझना है कि आर्ग्यूमेंट्स नहीं, आपको अपने काम से अपने काम को प्रूव करना है। So work extra hard this year number 7, you are gonna get promotion, you will be recognised for your hard work and your work. चलिए बात कर लेते हैं कि कैसा रहने वाला है आपके लिए relationship as well as love life in the year 2022। यह साल इंडिकेट करता है रिलेशनशिप को, तो जहां आप भागना चाहेंगे गैदरिंग से, पार्टी से, उतना ही आपको अनअवॉइडेबल इनविटेशंस आएंगे और आपको वहां जाना ही पड़ेगा पार्टीज में। तो यहाँ याद दिला दूं आपको, human are social animals, try to fit my dear number 7। For married partners number 7 this year is about intimacy and आप बिलीव करते हैं मेंटल इंटीमेसी पर, ना कि फिजिकल। सो कुछ चैलेंजेस आ सकते हैं आपको, आर्ग्यूमेंट्स हो सकते हैं आपके साथ, तो आपको मैं यही एडवाइस करूंगी, you have to act differently this year. Value your partner and their feelings. Arguments ना करके साथ बैठ के अगर बात करें तो बात बन सकती है और आप लोगों के बीच में बहुत प्यार रह सकता है, क्योंकि पार्टनर इज़ इम्पॉर्टेंट. इस बात का आपको पूरा पूरा ध्यान रखना है। You have to keep this in mind.
Those who are looking forward to get married, अगर आप लव मैरिज करना चाहते हैं तो it's a big big yes for all of you. Those who are looking forward for a partner, you will be getting your partner this year. Those who are looking forward for a soulmate, you will get your soulmate this year because you will be going in lots of social gatherings and you will attract your soulmate over there. चलिए जान लेते हैं कि स्टूडेंट्स के लिए ये साल कैसे रहने वाला है for all number 7 students. Students के लिए ये साल होने वाला है एक्सेलेंट, because यहाँ आपको मिलने वाले हैं बहुत ही अच्छे अच्छे रिजल्ट्स। आपके हार्ड वर्क जो आपने किए हैं वो सब के रिजल्ट्स आने वाले हैं बहुत अच्छे। चाहे आप गवर्नमेंट जॉब के लिए ट्राई कर रहे हो, चाहे आप कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम दे रहे हो, चाहे आप एक स्कूल या फिर यूनिवर्सिटी गोइंग पीपल हैं, अगर आप जाना चाहते हैं बाहर, आप जा सकते हैं इस साल, क्योंकि आपके लिए स्टार्स बहुत ज़्यादा फेवर में हैं। Lucky number, lucky days, lucky months and lucky colour जान लेते हैं। नंबर 7 आपके लिए इस साल क्या रहने वाला है। लकी नंबर आपके लिए रहने वाला है 2, 1 एंड 7। लकी Days आपके लिए मंडे एंड वेंसडे रहने वाला है। लकी months रहने वाला है आपके लिए जनवरी, फरवरी, अप्रैल, जुलाई, अक्टूबर एंड नवंबर। Lucky colours आपके लिए रहने वाला है off white, sky blue and silver. अगर आप स्पेशली फ्राइडे वाले दिन पहन ले वाइट कलर, क्रीम कलर या पिंक कलर, तो ये आपके लिए मनी का लक बहुत अच्छा लेके आने वाला है। बात कर लेते हैं आपकी remedies के बारे में। सूर्य को जल चढ़ाना आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। मंडे को अगर आप शिव पर जल चढ़ाएं तो वो भी आपके लक को एनहांस करने वाला है। ट्यूसडे के दिन हो सके तो आपको सॉल्टलेस फास्टिंग करना चाहिए, वो भी आपके लक को एनहांस करने वाला है। अगर हम डोनेशन की बात करें तो अगर आप मीठी रोटी कुत्तों को या डॉग्स को खिलाते हैं तो वो आपके लिए बहुत अच्छा रहने वाला है। साथ में जितने भी ओल्ड पीपल है उनकी सेवा करना आपके लिए बहुत अच्छा लक लेके आने वाला है। Try to help people in place of funeral, आप अगर वहाँ पे भी हेल्प करते हैं तो वो भी आपके लिए बहुत अच्छा रहने वाला है। एक ब्यूटीफुल सा आपको एक टिप देती हूँ, एक पीस ऑफ पेपर में कॉपर कलर से लिखें आप नंबर 7 और रख लें अपने वॉलेट में, रख लें अपने पॉकेट में या फिर अपने पर्स में, तो ये लेके आने वाला है बहुत सारा लक आपके लिए मनी वाइज। आपके लिए अगर आप मंत्र जाप करते हैं तो अब मैं आपके साथ शेयर कर लेती हूँ कि आपको कौन सा मंत्र का जाप करना चाहिए। आपको सूर्य मंत्र का जाप करना चाहिए, ओम सूर्य देवाय नमः या फिर ओम आदित्याय नमः, तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। साथ में अगर आप गायत्री मंत्र का भी अगर आप जाप करते हैं तो वो भी आपके लिए बहुत अच्छा रहने वाला है। इस साल आप गणपति जी की भी पूजा करेंगे तो that will give you lots of wisdom as well. साथ में आपके लिए जो आपके खुद के ग्रह का जो मंत्र है वो है ओम केम केतुवे नमः। अगर आप ये करते हैं इस मंत्र का जाप 108 बार नहा धो के, तो ये भी आपके लिए लक एनहेंस करने में बहुत ज़्यादा करने वाला है मदद। आपको मैं एडवाइस करूंगी इस साल अगर आप पहनना चाहते हैं कोई स्टोन तो आप पहन सकते हैं कैट्स आई, तो ये भी आपको बहुत ज़्यादा लक दे सकता है।
आशा करती हूँ आपको ये इन्फॉर्मेशंस अच्छे लगे होंगे और आपके ज़रूर काम आए और आपका यह साल रहे बहुत ही सक्सेसफुल। जल्द मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट Video में। आज के लिए बस इतना ही। ओम नमः शिवाय।